हेलो दोस्तों, मेरा नाम तौफीक है और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा data entry job के बारे में। सऊदी अरब में data entry की जॉब आप कैसे पा सकते हैं, क्या सैलरी रहती है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं एंड कौन सी क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है, सऊदी अरब में कौन-कौन सी जो कंपनीज़ है वो आपको जॉब्स प्रोवाइड करती है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे data entry की जॉब्स की रिगार्डिंग बहुत सारे मैसेजेस भी आ रहे थे कि data entry के रिगार्डिंग आप हमें जॉब्स के बारे में बताएं। तो इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बता देता हूँ। देखिए, data entry की जॉब के लिए आपके पास में सबसे पहले जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आपके पास में पासपोर्ट होना चाहिए, पांच फ़ोटोग्राफ आपके होने चाहिए वाइट बैकग्राउंड में, ठीक है। इसके अलावा एक गवर्नमेंट की आईडी प्रूफ होनी चाहिए, वैलिड आईडी प्रूफ होना चाहिए, जैसे पैन कार्ड हो गया। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा जो एजुकेशन के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स हैं, जैसे आपकी टेंथ है या ट्वेल्थ है, उसकी सनद है, ठीक है, वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास में जेरोक्स में होना ज़रूरी है। ठीक है, इसके अलावा एजुकेशन की अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कौन-कौन सी एजुकेशन चाहिए इस जॉब को पाने के लिए, आपके पास में बी सी हो, बैचलर ऑफ कंप्यूटर एप्लीकेशन हो, या फिर टेंथ हो, ट्वेल्थ हो आपके पास में, ठीक है। इसके अलावा आपके पास में बीए की आ, है जो डिग्री है, बीए आपके पास में हो वो चल जाएगा, कोई इशू नहीं है। बीएससी हो आपके पास में कंप्यूटर साइंस से, वो भी चल जाएगा, कोई मसला नहीं है। अब बात करते हैं एज लिमिट की। एज लिमिट आपकी 21 साल से लेके 45 साल तक चल जाएगा, कोई मसला नहीं आएगा। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ यहाँ पे आपके अंदर स्किल्स कौन-कौन सी होनी चाहिए, इसके साथ में आपके पास में जो टाइपिंग स्पीड है वो आपकी अच्छी होनी चाहिए और एमएस ऑफिस आपको अच्छा आना चाहिए। ठीक है, इसके अलावा आपको इंग्लिश रीडिंग राइटिंग आपको अच्छी आनी चाहिए। ठीक है, और अच्छी एक्यूरेसी के साथ में, यानी कि मिस्टेक ना करें आप बार बार उसमें। ठीक है, इसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट्स मैनेजमेंट आपको सही से आना चाहिए। ठीक है, फॉर एन एग्जांपल आपके पास आपको कोई फ़ाइल दे दी गई, ठीक है, कि ये जो डेटा है ये एंटर करना है आपको कंप्यूटर में। ठीक है, कोई भी फाइल उठा लो, फॉर एन एग्जांपल मेरे पास में ये डॉक्यूमेंट्स है, ठीक है, तो ये मेरे को डेटा को एंटर करना है कंप्यूटर के अंदर। ठीक है, तो जो डॉक्यूमेंट्स पे लिखा हुआ है, जो कस्टमर ने दिया है, ठीक है, या किसी भी कंपनी ने दिया है, जो आया है, उसको आपको डेटा मेंटेन करके रखना है। ठीक है, एज इट इज़, बिल्कुल उसमें कोई मिस्टेक्स नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा अगर मैं बात करूं यहाँ पे वर्क्स के बारे में, वर्क्स तो आपको मालूम ही है, कस्टमर सर्विस, data entry, ठीक है, बहुत जैसे कोई कंपनी है, कंपनी में कोई बंदा आता है, ठीक है, कस्टमर्स आते हैं, जो वो जो कस्टमर्स का जो डेटा होता है, ठीक है, उसको आपको कंप्यूटर में एंटर करके रखना होता है। ठीक है दोस्तों, एक और मैं एग्जांपल दे देता हूँ, जैसे होटल्स हो गया, अपने इधर इंडिया में ज़्यादातर क्या चलता है, ओयो चलता है। ठीक है, तो होटल्स में क्या होता है, यहाँ पे मेरिटो होटल्स है, ठीक है, ये दस बिलियन डॉलर की कंपनी है, ठीक है, होटल्स है। तो इसमें जो गेस्ट आते हैं, ठीक है, चेक इन चेकआउट करते हैं, उनका जो डेटा होता है वो कंप्यूटर में फील्ड करना होता है आपको, ठीक है, ताकि बंदा अगर दोबारा से आता है तो उसका जो डेटा है वो मेंटेन रहे और उसमें पता चले कि इस बंदे ने कितनी बार विज़िट कर लिया है हमारा होटल्स, ठीक है। तो इसमें आपको इसके अलावा और यहाँ पे जो नून ई कॉमर्स कंपनी है, यहाँ पे हम हमारे इधर क्या है, ज़्यादातर अमेजोन चलती है एंड फ्लिपकार्ट चलती है। तो यहाँ पे ज़्यादातर क्या है कि नून ई कॉमर्स हो गया और अमेजोन हो गया, कॉल सेंटर्स में जो डेटा होता है उसमें आपको वहाँ पे जॉब मिल जाती है उसको एंटर करने के लिए, ठीक है। तो कंपनीज़ बहुत सारी अवेलेबल हैं data entry jobs के लिए एंड आपको इंग्लिश लैंग्वेज आनी चाहिए एंड इसके अलावा आपको अरबी लैंग्वेज भी आनी चाहिए, ठीक है। अरबी आप जब यहाँ पे आ जाएंगे तो आप आसानी से सीख जाएंगे, अरबी का कोई मसला नहीं आएगा, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा जो कंपनीज़ यहाँ पे जॉब प्रोवाइड करती है, जैसे Aramco हो गया, binaldin ग्रुप हो गया, ठीक है, मेरिटो होटल्स हो गया, एस टी सी, अलमराई ग्रुप हो गया, ठीक है दोस्तों। इसके अलावा नून वेयर हाउस हो गया, इसमें आपको जॉब्स आसानी से मिल जाती है। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पे सैलरी की। सैलरी आपको पच्चीस सौ रियाल मिलती है एंड इसके अलावा दो घंटे का ओवर टाइम फिक्स रहता है आपका, यानी कि आठ घंटे की ड्यूटी रहती है एंड आपको यहाँ पे जो दो घंटे हैं वो फिक्स रहते हैं, टोटल ओवरऑल दस घंटे की ड्यूटी हो जाती है आपकी। और यहाँ पे पच्चीस सौ तो बेसिक हो गया आपका और छः सौ रियाल आपको सैलरी के हिसाब से मिल जाता है, तो इकतीस सौ रियाल हो गया। तो ये टोटल कुल मिला के अगर आप बात करें आ, इंडिया से में अगर आप देखें तो ये अड़सठ हज़ार रुपये के आसपास हो गया, ठीक है। मान लो अगर आप इकतीस सौ रियाल में से अगर आप फूड अलाउंस वगैरह आप निकालेंगे, यानी कि खर्चा आपको करना है, ठीक है, कुल मिला के, तो यहाँ पे मान लो आप मोटा मोटा पकड़ लें पाँच सौ रियाल पकड़ लें या छः सौ रियाल पकड़ लें, छः सौ रियाल फिर भी आपका पच्चीस सौ रियाल बच रहा है, सेव हो रहा है आपके पास में। और अगर आप पच्चीस सौ को इंडिया में कैलकुलेट करेंगे करेंसी के हिसाब से तो लगभग ये बन जाता है आपका पचपन हज़ार रुपये के आसपास बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो अच्छी खासी अर्निंग है इसमें, ऐसा नहीं है, और जॉब्स भी अच्छी है। आ, तो इसके अलावा यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, ये जो सैलरी मैंने आपको बताई ये नॉर्मल कंपनीज़ की सैलरी है, ठीक है। मान लो जैसे बड़ी कंपनीज़ में गए, जैसे Aramco कंपनी हो गया या बिन binaldin ग्रुप हो गया, तो इसमें जो सैलरी होती है एज़ कंपेयर टू नॉर्मल उसमें ज़्यादा सैलरी आपको मिल जाती है, ठीक है। उसमें तीन हज़ार चार हज़ार सैलरी आपको मिल जाती है। अब बात आती है यहाँ पे कि अप्लाई कैसे करें। देखिए इंटरनेट पे जाएं और वहाँ पे सर्च करें डेटा एंट्री की जॉब, तो बहुत सारी वेबसाइट ओपन होके आएंगी, तो वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आप ट्राई करें, कोशिश करें। और जैसे जो रिक्रूटिंग ऐप्स हो गई उनको इंस्टॉल करें आप, रिक्रूटिंग वेबसाइट पे जाएँ, जैसे बयात हो गया, इंडीड हो गया, लिंक्डइन हो गया, ठीक है, और गल्फ़ टैलेंट हो गया, ऐसी ऐसी वेबसाइट्स हैं, आप इंटरनेट पे सर्च करें, आपको चीज़ों का पता चलेगा और वहाँ पे जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। और या फिर आप कंपनी की वेबसाइट जो होती हैं, इनकी पर्सनल जो वेबसाइट्स होती हैं, उन पे जाके भी आप इनके करियर अपॉर्चुनिटी में जाके, ठीक है, इनको आप कांटेक्ट करें, ईमेल करें, ठीक है, तो वहाँ से भी आपको जॉब मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, क्योंकि कंपनी के पास में आपका डायरेक्ट बायोडाटा जा रहा है, ठीक है, आप उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर रहे हैं। और इसके अलावा अगर आप हमारे थ्रू अप्लाई करेंगे, ठीक है, बहुत सारे लोग कहते हैं यार आप ही हमारे यहाँ कुछ हेल्प करें, ठीक है, तो मैं यहाँ पे हेल्प करने के लिए बैठा हुआ हूँ आपकी। यहाँ पे आपको करना ये होगा कि मान लो सबसे पहले अगर आप हमारा पे, Facebook page फॉलो कर लीजिए सबसे पहले तो आप, ठीक है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, बाकी हमारा email आईडी डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा और वहाँ पे आप हमें ईमेल करें अपना सीवी, ठीक है। हम उन लोगों के लिए यहाँ पे ज़्यादा कोशिश करेंगे जो हमारे पास सीवी बनते हैं जिन लोगों के, क्योंकि सीवी रिज्यूमे में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है आप लोगों के। और जब मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ अपना ईमेल तो बहुत पता नहीं क्या क्या भर के रखते हैं यार सीवी के अंदर, ना फ़ोटो होती है सीवी पे, ये ज़रूरी है सीवी पे, ठीक है। और हर एक बंदे को रिप्लाई करना, हर एक बंदे को मैसेज करना, तो ये it is very time consuming process. तो यार मुझे भी ड्यूटी करनी होती है, सोना होता है यार, यहाँ की जो ड्यूटी होती है ऑन टाइम होती है बिल्कुल, ठीक है, लेट नहीं होते हैं बिल्कुल भी। तो मुझे भी ड्यूटी करनी होती है और उसमें फिर जब आप मेल करते हैं फिर रिप्लाई करना पड़ता है, वो तो बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डायरेक्टली हम आपका सीवी बनाएंगे, यहाँ पे आप हमें भेजेंगे इमेज, तो हम यहाँ पे आपका सीवी डायरेक्टली बनाएंगे और वो अच्छा सीवी होगा जो यहाँ पे अब्रॉड में चलता है, सऊदी अरब में ज़्यादा चलता है, ठीक है, उस लिहाज से हम बनाएंगे। इसका जो चार्ज रहेगा वो दस रियाल रहेगा, अपनी करेंसी के हिसाब से आप इसको कन्वर्ट कर लीजिए, ये बहुत कम से कम चार्ज है, ठीक है, क्योंकि अगर आप सीवी बनाएंगे आपका टाइम भी लगेगा, चीज़ में आपके पैसे जाते हैं तो आपको उस चीज़ की कदर होती है, फिर आप उसके लिए भागते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे जो चार्ज आपके लिए रखा है सिर्फ वो दस रियाल रखा है, ठीक है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ में, और मिलते हैं दूसरे वीडियो में। टाटा, टेक केयर, बाय।